ओके स्टूडेंज आज हम जो टॉपिक लेने जा रहे हैं और यह और एजन्स फॉर क्रॉस पॉलिएशन एजन्स ओफ क्रॉस पॉलिएशन आप सभी जानते हैं जैसे कि हम लोगों ने पिछले क्लास में सेल्स पॉलिएशन और उसके अडापटेशन कम्प्रीट किया था और क्रॉस पॉलिएशन एक्चॉल में क्या है वो हमने डिफाइन किया था अब आगे हमें किस तरीके से क्रॉस पॉलिएशन जो है वो एक्कॉम्प्रीश होगा पूरा होगा वो हम पढ़नी जा रहे हैं यहां पर एक और हेडिंग इसका हम रख सकते हैं एजन्सीस ओफ क्र क्रोस पॉलिशन एक्राउस पॉलिएशन एक देखे हैं एक चीज़ सब को यह रखना पड़ेगा हमारे पास जिदने यह एनजियो स्कॉंप्स हैं एक जिदने विए फलार्य ब्लैंट से मिजानेटी जो फलारी ब्लैंट से तड़ और क्रॉस पॉलिशन ओके आख तो cross-pollination में हमें पता है कि हमारे पास दो different plants होंगे तो दो different plants के पास एक plant के पास आपका male reproductive part दूसरे plant के पास आपका female reproductive part present होगे it means that two male and female plant parts will be far away from each other एक दूसरे से बहुत ज़्यादा distance पे होगा तो जाहिर से बात है male reproductive parts that is anther से pollen pollen grain जो है आपके दूसरे plant के stigma तक जब आपका transfer होता है उसी को ही तो हम cross-pollination कहते हैं तो जब आपका pollen grain एक plant से दूसरे plant के एक plant के एंther से दूसरे plant के flower के stigma तक जब वो transfer होगा transfer कराने के लिए कोई ऐसा agent होना चाहिए कोई उसको ले जाने वाला कोई entity होना चाहिए तो इसका मतलब cross-pollination बिना agencies के नहीं हो सकता तो इतना हमें याद रखना है तो इतना हम लोगों को दिमाद में बिठा कर रखना पड़ेगा कि जितने भी हमारे पास agencies हैं यानि cross-pollination को कराने वाले agents हैं उनको generally हम दो groups के अंदर हम पढ़ते हैं क्योंकि living organism भी as an agent काम करता है pollen brain को anthal से stigma तक transfer कराने का ले जाने का काम करता है या non-leaving जो हमारे पास entities है वो भी help करता है pollen brain को एक plan के फलार के anthal से दूसरे plan के फलार के stigma तक transfer करने में help करता है इसलिए generally cross-pollination करने के लिए जो agents या agencies होंगे उन agencies को agents को हम generally दो headings के अंदर या दो groups के अंदर हम पढ़ते हैं one agencies या one agent is studied under the category of abiotic agents abiotic agents and the one the next one is called as biotic agents it means there are two groups of agencies one is non-living and the next one is living agencies ठीक है okay abiotic agents के अंदर generally बहुत हलाग कि ये बहुत less होता है ये वादा जो abiotic agencies के वज़े से जो cross-pollination होता है वो बहुत ही कम plants के अंदर आपको मिलेंगे लेकिन फिर भी बहुत important या ये दोनों हमारे पास है तो इसके अंदर हमें generally मिलेंगे abiotic agencies के अंदर दो चीज़े एक तो wind के द्वारा या air के द्वारा air के जरीय से आपका polygrain जो है वो transfer हो सकता है anthar से stigma of different plants और different flowers दूसरा जो non-living entity है या abiotic agent है that is your water water ठीक है तो जाहिर से बात है water के द्वारा जो agency यानि water के द्वारा जो pollination हो रहा है वो mostly जाहिर से बात है aquatic plants के अंदर होगा ठीक है aquatic angiosponic plants के अंदर ओके इसी तरह के से हमारे पास biotic agents बहुत सारे है जंप्रवी आप अगर देखें तो biotic जो agencies है उनको हम कई सारे groups के अंदर पढ़ते हैं देखिए for example हमारे पास insects है insects सबसे ज्यादा खासकर biotic agents के अंदर जो सबसे ज्यादा pollination यानि cross pollination कराने वारे agencies जो है वो आपके insects है यह याद रखेगा number second insects के इलावा और कौन-कौन से living organism है जो pollen grain को एंथर से दूसरे plant के female reproductive part के stigma था pollen grain को transfer करा सकता है एक तो biotic agents के अंदर यादिविंग agents के अंदर हमने insect पढ़ा number second हमारे पास है birds या आपके पास birds है चिडिया जो है या बागी चिटने भी birds है चिडिया है नहीं बहुत सारे जितने भी birds है वो सारे birds भी pollen grain को transfer कराने में बहुत important role play करता है they play a very pivotal role in transferring the pollen grain from एंथर of one plant to the stigma of another plant flower of another plant number third जो हमारे पास biotic agent है या living agent है जो pollen grain को transfer कर सकता है from one flower of one plant to the different flower of the different plant that is your आप कह सकते है ants जो है वो भी transfer करते है याद रखे गए ये शावाश number fourth जो है bat अमारे पास जो चंगाडर होते है वो भी कुछ ऐसे गिने चुने plant species जब हम पढ़ेंगे तब हम साथ साथ में plants के species के नाम भी बताएंगे तो कुछ plants ऐसे भी होते हैं जिनके अंदर bat बड़ा important role play करता है pollen rate को transfer करने में and number fifth जो है कुछ snails या जिनको हम कहते हैं sluggish animal यादि जो ज़्यादा तर sluggish animals के अंदर हम snails की बात करेंगे तो ये कुछ living organisms हैं जो anthra से stigma तक pollen rate को transfer कर सकता है एक और चीज़ एक और हम add कर सकता है generally हम कहते है animals animals का मतलब यहाँ पे देखी यह सारा animals ही है लेकिन animals यहाँ पे हम थोड़ा सा large जो animals है उनकी बात कर रहे है large animals including cow including goat including human ourselves ठीक है तो हमने क्या कहा generally हमारे पास cross pollination के जो agency से cross pollination करने वाले जो चीज़ें है वो दो category के है एक तो non living वाले category है दूसरा living वाले category है non living वाले category में हमारे पास दो essay integrity आपको मिलेंगे non living चीज़ेंगे आपको मिलेंगे जो pollination cross pollination करने में बहुत बड़ा important role play करता है क्या है कुण कुण से हैं एक तो हवा के जरीए आपका pollen grain transfer हो सकता है number second पानी के जरीए आपका pollen grain transfer हो सकता है बायोटी गैजर्स के अंदर बहुत सारे हैं insects जो की बहुत ज्यादा important role play करता है birds, ants, baits, snails और बाकी जो larger animals हैं ये सारे जो हैं हमारे biotic agencies हो गए अब हम सब को अलग अलग से पढ़ेंगे एक चीज़ आपको याद रखना है शावाज इनको कुछ technical terms हम इसके अमार करते हैं जाहिर सिपाते biology के अंदर एक general term भी होता एक technical term होता है ठीठ है तो यहाँ पे अगर आपका याद रखिए ये शावाज अगर आपका pollination यानि cross pollination यानि pollen अगर आपका transfer हो रहा है एक plant के anthra से दूसरे plant के फिलार के stigma अता wind के द्वारा यानि by means of wind अगर का तो हो रहा है तो मत्रिस ओधे यानि जा कहते हैं pollination को हम कहते हैं animophily क्या कहेंगे शावाज animophily ता याद रखना है यानि अगर आपका pollen transfer हो रहा है by means of wind that pollination by means of wind that is abiotic agent is called as animophily and अगर आपका pollination हो रहा है खासकर aquatic plants के अंदर अगर आपका pollination हो रहा है by means of water then it is called as hydrophily क्या कहेंगे शावाज बिटा उसे कहेंगे hydrophily ठीक है okay hydrophily को भी हम generally दो headings के अंदर पढ़ते हैं यह जब हम इसको detail में पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा हम इसको अलग अलग से पढ़ेंगे कुछ और नाम यहां देते हैं इनको epihidrophily को epihidrogymine भी कहते हैं याद रखना epihidrogymine okay and hypohydrophily को एक और नाम आप दे सकते है hypohydrogymine जब exam में अगर यह आ जाता है तो different नाम से आ सकता है तो इसलिए यह नाम आपके दिमाद में रखना चाहिए और आप देखिए शाबाश अगर याद रखो ये शाबाश अगर बायोतिक एजेंस के अंदर अगर इंसेक्स की वज़ेसे पॉलिन ग्रेन आपका ट्रांसफर हो रहा है मेल से फीमेल प्लैंट के पास उस इंसेक्स के दौरा हो गए हुए कि आपका पॉलिनेशन को ये भी बायोतिक एजेंस की बात कर रहा है अगर हम तो इंसेक्स की वज़े से अगर हो रहा है उसको भी एक टेक्निकल टर्म हम इस्तेवाल करते हैं बाटिनी के अंदर that pollination which is done which is accomplishing by means of insects by the agency of insects is called as entomophily याद रखो ये शाबाश क्या कहेंगे entomophily and the study of insects is called as entomology यह जब हम detail में पढ़ेंगे और भी इसको हमें elaborate ही पढ़ना है number second, अगर birds की वजह से यानि परिंदों की वज़े से अगर pollen grain transfer हो रहा है from one plant यानि एंथर of one flower of one plant to the stigma of another flower of another plant अगर birds की वज़े से हो रहा है then this type of क्या कहते हैं pollination is called as याद रखे शाबाश और निथो फिली क्या कहेंगे और निथो फिली and सब को पता है study about birds is called as ornithology और अगर आपका pollination हो रहा है by means of ants ants की वज़े से भी कुछ plants के अंदर होता है साथ में जब हम इसको अलग अलग से हमें पढ़ना है भी detail में पढ़ना है एक एक करके उस तामें हम कुछ plants के species भी आपको बता दे के और अगर ants की वज़े से ये pollination हो रहा है then this type of pollination is called as myrmecophily याद रखो शाबाश myrmecophily याद रखो ठीक है and tomophily by means of insects ornithophily by means of birds myrmecophily by means of ants and अगर कुछ plants ऐसे होते हैं जो night को bloom करते हैं जिनका flowering जो है वो open होता है flower जो है वो open होता है रात के time पे ऐसे flower के अंदर वैसे ही organisms active रहेंगे pollination करें जो रात को ज्यादा active होते हैं और हमें पता है बैट जो है वो सबसे ज्यादा रात को ही active होता है तो in case of बैट अगर बैट के दौरब pollination हो रहा है then उस type of cross pollination by means of biotic agents यानि बैट is called as kyreptorophyllee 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 okay and pollination by means of snails snail की दौरब अगर pollination हो रहा होगा तब ऐसे pollination को हम कहेंगे malakophyllee क्या कहेंगे शाबज बैटा malakophyllee and last में एक हमारा बाद जाता है large animals के दौरब यानि जिसे की हम इंसान हैं या कुछ बड़ा भारी बरकम जो कोई animal होगा अगर उसके दौरब अगर हो रहा है that type of cross pollination is called as zoophilly ये सब को याद रखना है शाबश that is called as zoophilly okay अब देखिए these are some of the agencies of cross pollination and these agencies were categorized into two categories one is abiotic number second is biotic ये सब को दिमाग में मिठाना है हम क्या करेंगे एक एक करके सारे हर एक class में इनको एक एक करके हमें पढ़ना है ठीक है यहां तक समझ में आ गया होगा I hope तो चलिए एक चीज़ याद रखना है साब को थोड़ा बहुत और भी में यहां पे note अगर करना है तो आप note कर सकते हैं मैं थोड़ा साब को time दे रहा हूँ उसके बाद मैं इसको मिटा दूँगा अब देखिए शाबाश ये हो गया agencies की बाद अब थोड़ा सा अब यहां पे थोड़ा बहुत हमने पहले पढ़ा है what are the characteristic features what are the structure of pollen grain what are the different structural features of pollen grain वो हमने पहले class हमने पढ़ा है अब यहां पे थोड़ा pollen grain की viability की बारे में बात करेंगे समझ में आ रहा है क्या करेंगे viability की बारे में अब pollen greens या आप इसे लिख सकते हैं viability of pollen greens viability of pollen greens देखे जितने भी हमारे पास angiospormic plants है उन अगiospormic plants के अंदर जो different तरीकी की pollen grains जो produce होता है वो सारे के सारे एक ही तरीकी की viability नहीं रखते अब यहां पे बात यह है what does the word viability means viability means मैं यहां में लिख रहा मुसार में लिख लीजे शाबाज the period of which the period of which the pollen grains the period of which the pollen grains और सब को पता है pollen grain का मनला pollen grain contains the male gamete यह तो सब को पता है हमारे पास जो generative nucleus था वो generative nucleus से दो male gamete बनने वाला था यह तो सब को पता है शाबश्टीक है the period of which the pollen grains यह तो पता है male gamete has the ability to fertilize fertilize the egg egg that is female gamete यह यह नी female gamete इसका मतलब का हुआ कि एक pollen grain के पास क्या capacity है कितना काबलियत है कितना ability है कि वो कितने समय तक female gamete को fertilize कर सकता है वो यह समझने आया कि इसका मतलब जितने भी हमारे पास angiospalms के हैं pollen grains जो हैं सारे pollen grains के पास एक ही तरीके के viability नहीं होगा यह इसका मतलब कुछ कम समय के अलिए viable रहेंगे viable means the capacity to fertilize the egg यह समझने आ रहा है ठीक है यही कि किस तरीके से एक pollen grain या उस pollen grain के अंदर जो male gamit है उसके पास कितना capacity है कितने समय तब वो active रह सकता है जिन्दा रह सकता है ताल कि वो female gamit को क्या कर सके fertilize रह सके that is called viability of pollen grain तो इतना याद रखना मैं कुछ example आपको यहां पे दे रहा हूँ for example हमारे पास rice and wheat जो है उसका हम best example ले सकते हैं शायद यह आप लोगों नोड कर लिया होगा अच्छा देखिए for example हमारे पास कुछ examples है examples हमारे पास दो plant है जो general हम इस्तेवाल करते है खाने के लिए wheat मातिस कर देका ची crow छेचा है that is the botanical name of wheat is what triticum estivum we have to underline these separately एक wheat होगा दूसरा एक हो best example हमारे पास है rice चावल the botanical name of which is oryza stiwa oryza stiwa ये जो दो plants हमारे पास है wheat और rice अगर आप इनका viability देखेंगे यनि अगर आप ये रिखेंगी कि इनके pollen कितने समय तक जिंदा रह सकता है viability viability होता है वो 30 minutes ही होता है 30 minutes यनि इसका मतलब क्या हुआ सिर्फ 30 minutes तक वो जिंदा रहे है इसका मतलब क्या हुआ अगर wheat और rice का pollen grain अंथर से रिलीस हो रहा है आधे गंते के अंदर 30 minutes के अंदर अगर वो आधे गंते के अंदर fertilization हुआ तो ठीक है नहीं तो आधे गंते के बार कितना भी आप कोशिश करो wheat और rice का जब pollen grain वो कभी भी fertilize नहीं हो कर सकता यह एक के साथ कभी भी fertilization नहीं कर सकता तो इसका मतलब उसका time period कितना है fertilize करने का time period सिर्फ आधे गंते और most of the जो हमारे पास most angiosperms यानि ज्यादा तर जो हमारे पास most जो angiosperms होगा वो angiosperms का जो viability होता है few months तब यानि कुछ महीनों तक उसका viability हो सकता है इतना याद रखना समझने आ रहा है viability means कि एक pollen grain कितने समय तक active रह सकता है कितने समय तक वो किसी female gamete को fertilize कर सकता है यानि male gamete कितने समय तक female gamete को fertilize करेगा that is called viability of pollen grain wheat, rice का 30 minute और बाटी चितने भी maximum जो angiosperms है majority जो angiosperm है उनका उनके pollen grain का viability जो होता है वो कितना होगा few months तक हो सकता है ठीक है बस आप खतम हो गया थोड़ा और हमें आप लोगों को यह साथ साथ में लिखना चाहिए शावाश चलिए अब देखे कुछ plans के थोड़ा बहुत pollen grains की बात करेंगे हमारे पास कुछ these are some of the important points है जो आपके जो academic जो exam है उनमें तो नहीं पूछा जा सकते लेकिन जो आपके पास competitive need type की exam से उनमें इस तरही की questions जो data based या कुछ जो minor जो चीज़े हैं उनको वो ज्यादा पूछ लेते हैं ठीक है for example देवो इतना याद रखना हमारे पास smallest pollen grain किस plant का हो सकता है smallest pollen grain याद रखिए ये शाबर्ष smallest pollen grain आपके किसका होगा याद रखना हमारे पास एक plant होता है जिसका नाम है myosotis myosotis का pollen grain की होते हैं सारे pollen grains के comparison में सबसे smallest होता है smallest pollen grain of all और इसका size कितना होगा 2.5 micrometer इसका size होगा याद रखो शाबाश note down करना इसको number second the largest pollen grain diameter में अगर आप बात करेंगे largest pollen grain याद रखना largest जो pollen grain होगा smallest pollen grain तो हमने क्या कहा myosotis largest जो pollen grain होगा sorry यहाँ largest नहीं longest pollen grain longest longest pollen grain जो होता है वो किसका होता है याद रखना है शाबाश longest pollen grain होगा that is of जॉस्टेरा जॉस्टेरा it's an aquatic plant aquatic plant longest अगर आप इसका size लेखेंगे कितना होता है 2500 micrometer इतना उसका होता है याद आप कह सकते हैं लंबाई या लंबा इतना हो सकता है तो these are some of the important data next जो class होगा hy आप भी लेदेगे हमारे नहीं सकता है